DC की stand alone Superhero film हो चुकी है रिलीज थिएटर्स में। मैंने देखी हिंदी में 2D में। तो कैसे है ये मूवी, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। जेम्स गन के नए Superhero यूनिवर्स या कहे रीबूटेड यूनिवर्स में से ये जो मूवी है वो आपके सामने रखती है एक ऐसे Superhero को जिसका DC के दूसरे किसी Superhero से कोई लेना देना नहीं है। एक नया नवेला Superhero DC ने पहली बार किसी मूवी फॉर्मेट में इंट्रोड्यूस किया है जो आगे आने वाले मूवी से कनेक्ट करेगा। बट एक बात बताऊं, अगर आप मार्वल के फैन हो, I mean कट्टर वाले फैन हो और मार्वल की मूवीज आपके नस नस में बसती है, तो इस फिल्म में आपका रिवीजन हो जाएगा। ऐसा लगेगा मानो Spiderman plus Antman plus Iron Man plus Black Panther को एक साथ आप Blue Beetle में देख रहे हो। I mean Ant-Man जैसा सूट, आयरन मैन जैसी टेक्नोलॉजी, स्पाइडरमैन जैसी टीनेज वाली हरकतें, स्पाइडरमैन में जैसे अंकल बेन थे, वैसा ही कुछ बड़ी ताकत के साथ बड़ी जिम्मेदारी वाली ज्ञान की बातें यहाँ हीरो के फादर दे रहे हैं। ब्लैक पैंथर वाली बाप के साथ बेटे वाले कनेक्शन की स्टोरी यहाँ झलकती है। अरे यहाँ इस फिल्म में तो एंटमैन में जो वैन होती है जिसका हॉर्न काफी फेमस है वो तक यूज किया गया है। सुन लो, ये सेम हॉर्न आपको इसमें भी सुनाई देगा। सो मार्वल की यादें तो आती रहेगी भाई। एनीवेज, मूवी बस दो घंटे सात मिनट की है, बट अगर एंड क्रेडिट तक देखना है तो थिएटर में पूरा ढाई घंटा बैठना पड़ेगा। जी हाँ, इसमें मिड क्रेडिट और एंड क्रेडिट सीन है जिसमें मिड क्रेडिट बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन मेरी एक सलाह रहेगी कि एंड क्रेडिट के लिए रुकना बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। वैसे बात अगर स्टोरी की करें तो फर्स्ट हाफ में स्टोरी काफी ग्रिपिंग है, आपको एंगेज जरूर करके रखती है। फिल्म में Superhero तो है, लेकिन ज्यादा फोकस होता है उस Superhero के Family पर। उस Superhero के लिए Family कितनी इंपॉर्टेंट है और उस Family के लिए उनका बेटा कितना इंपॉर्टेंट है। हर मिडिल क्लास Family के तरह उनके Family के भी कितने प्रॉब्लम्स वगैरह है, वो सब इसमें दिखाया गया है। बाकी fight sequences, CGI, VFX top notch है, उसमें कोई इश्यूज नहीं है। बट एक बात मुझे समझ में नहीं आई जो इस फिल्म के फ्लॉज में भी आती है कि हीरो के अंकल एक हाईटेक स्पेसशिप टाइप यान को कैसे आसानी से चला लेते हैं। Blue Beetle का वो स्कैरब जो है वो कहां से आया और क्यों इतना पावरफुल है। और भी है लेकिन वो स्पॉयलर्स में आते हैं तो इसलिए इग्नोर करते हैं। और ये मूवी किसी भी other stand alone super hero movie की तरह ही है जो अपने आप को एक यूनिवर्स के लिए रेडी कर रही है, जहां बस कैरेक्टर इंट्रोडक्शन एंड सेटअप हो रहा है। बाकी ओवरऑल देखते हुए ये एक Superhero जॉनरा में आई टिपिकल Family फ्रेंडली मूवी है जिसे हर कोई देख सकता है। हाँ, लास्ट में एक किसिंग सीन है बट I think उतना चल जाएगा। तो इस मूवी को मेरे तरफ से 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।